हेलो स्टुदेंट्स मैसल डीके जा केमिस्ट्री फेकल्टी यू आर मोस्ट वेलकम और में चैनल केमिस्ट्री फंडा ठीक है दोस्तों आप लोग जैसे की जानते हैं कि अभी मेरा तोटल प्रियास है कि बच्चों को सीवेसी बूर्ट 224 के एक्जाम में कितना मैक्सिमम से मै अमर लाया जा सके इवन कि मेरा प्रियास रगा कि 70 में 70 आ जाए ठीक है तो जो बच्यावी तक प्रिप्याड नहीं है वो बार बार देखें जो प्रिप्याड हो चुके हैं वो इस वीडियो के हिल्प से रिभाइज करें जैसे कि 27 को केमिस्ट्री का एक्जाम है उसके लिए देखो कि यह आर सी एच ओ यदि सी एच ओ ग्रूप है तो यह हो गया अल्डी हाइड यह हो गया आपका अल्डी हाइड अल्डी हाइड हो गया यह हो गया आपका अल्डी हाइड लेकिन यहीं पर आप लिखते हैं आर आर डैस्ट सी डबल बांड ओ दिस इज कीटोन किटोन में क्या है कि आर इकोल टू आर डैस्ट हो सकता है आर नौट इकोल टू आर डैस्ट हो सकता है दोनों पॉसिबिलिटी है और किसी भी कंडिशन में बिटा आप क्या है आर हो या आर डैस्ट हो किसी भी कंडिशन में हाइड्रोजन नहीं हो सकता है हाइड्रोजन नहीं ह हो सकता थी इस बात को आपको बिसेश ज्यान रखना है कि अल्डी हैड और किटोन का बेसिक में डिफरेंस क्या है ठीक है अब यदि आप कार्बोगिलिक एसीड की बात करें तो आर सी ओ ओ एच जब आपको यह फंक्शनल ग्रुप दिखाए दे आप समझ जाएगा कि यह हो गया कार्बोगिलिक एसीड कार्बोगिलिक एसीड यह सी ओ ओ ओ एच फंक्शनल ग्रुप इसको एसीड को बता रहा है आपके पास लिखा रहेगा आर शीयो सीयल आर शीयो शीयल या सीयल नहीं राकर के बी आर भी है आयोडीन भी है कोई भी एक्स ले लो यह हो जाएगा आपका असाइल हैलाइड ठीक है इसके साथ रहेगा आर सी यो ओ शी यो आर कुछ इस टेप का बड़ा ग्रूप आजा है तो इसको हम बोलते हैं एनहाइड्राइड ग्रूप एसीड एन हाइड्राइड एसीड एन हाइड्राइड ठीक है एसीड एन हाइड्राइड आप यहीं पर आपके साथ लग जाए आर शी ओ ओ ओ ओ और यह हो जाएगा आपका इस्टर फिर हो जाएगा आपके साथ आर शीयो एन हटो यह आजाएगा एसीड एमाइड यह एमाइड गुरूप में आ जाएगा यह सीधे एमाइड लिखो एसीटामाइड बाद में हम देखेंगा अलग अलग नमिल प्रिचर करके तो सबसे पहले पच्चान हो कि यह जो चिप्टर ह कहने के लिए अलडिहाइड है किटोन है कार्बोगजिली केसीड है लेकिन उसके डेरिवेट्स भी आएंगे तो सिंपल सीचो है सिंपल सीचो है तो आप बता सकते हो कि यह अलडिहाइड है किटोन के लिए आर आरडस्ट अच्छा यह किसी भी कंडिसेर में हाड्रोजन नह OH ग्रुप का होना जरूरी है तब COOH ग्रुप है तो कार्बोगिलिक Acid है COX COCL COBR COI Acid Halide जब आप Acid Enhydride की बात करोगे तो R COOCOR Acid Enhydride इस्टर में आजाएगा R COOR यह आपको पश्चानना था पश्चान गे नोट कर लो आप इसे students हमारे पास कुछ important compound है जिसका नाम हमें जानना बहुत ही जरूरी है कई बार क्या होता है कि इसका common name करके यूज होता है और हम पश्चानने में काफी सारे difficulty का सामना करना पड़ता है खास करके यह जितने सारे नेम लिये हैं हमने NCRT से ही लिया हो यह जो पहला compound है आपके पास यह देख रहे हो कि benzene ring है benzene ring के साथ यहाँ पे OH group लगा हुआ है यहाँ पे OCH3 है और CHO है तो इसका नाम है भैनिलीन याद रखोगे आप लोग इसका नाम है भैनिलीन यह compound आप लोग लास्ट चिप्टर में alcohol phenol ether में भी परहे थे salicylaldehyde यह है आपका salicylaldehyde जब OH और CHO लग गया तो यह क्या हो गया salicylaldehyde अच्छा जब benzene ring में CH double bond CH CHO लग जाएगा तो इसका नाम हो जाएगा senamaldehyde याद रखेंगे आप लोग इसका नाम क्या हो जाएगा senamaldehyde तो काफी यूज होता है बैनिलीन का भी salicylaldehyde का भी senamaldehyde का भी अब senamaldehyde लिख बोल दिया अब उसका common name यूज कर लिया अब कन्फ्यूज है बच्चा कि क्या है senamaldehyde IUPACC से तो कर लेगा लेकिन कुछ ऐसा टिपकल नेम है जिसका हमें कॉमन नेम जानना जरूरी ही जरूरी है that is senamaldehyde यह है आपका बिंजो फिनोन सेशिक्स एचपाइप सी यो सेशिक्स एचपाइप बिंजो फिनोन अच्छा इस टेप का कंपॉण्ड आप देखो कि यहां पर आपको दिखाए दे रहा है अब यहां पर गौर करो यह functional group है functional group के जस्ट बात वाले position alpha इसको बोलेंगे beta बीटा ब्रोमो ब्यूटाइरल डिहाइड इसका क्या नाम दिया गया बीटा ब्रोमो ब्यूटाइरल डिहाइड यह नाम ध्यान पर रखना है ठीक है जरूरी नहीं कि हमें सा आई यू पीएसी क का यूज हो common name भी दिया जाता है तो बीटा ब्रोमो ब्यूटाइरल डिहाइड एकदम आसानी से चलो दिरे दिरे चलो कोई दिक्कत नहीं अच्छा यह बेंजीन रिंग देख रहे हैं आप बेंजीन रिंग के साथ क्या लग गया COCH3 तो यह हो गया यसीटो तीन कार्बन हो गया प्रोपिएयो्स एसीटो फिन ओन प्रोपियो फिनन और बेंजीन रिंग लग यह तो बेंज़े ने ही सीनामल ब्डिहाइड बीटाब्रोमो बीटाइरल दियाइड एसीटो फिन कुछ और निम हम ले लेते हैं जिसका यूज हमेशा होगा बच्चों आप सबसे पहले हम चर्चा करने जा रहे हैं आयू पीएशी नेम का नोमेंक्लेचर का तो पहले आप इस तरफ देखो नोमेंक्लेचर की तरफ नोमेंक्लेचर में सबसे पहले आप अल्डिहाइड ग्रूप ले ले अल्डिहाइड ग्रूप अल्डिहाइड ग्रूप में अलकेन अलकेन मेंसे e हटा दो माइनस e अब प्लस al कर दो तो इसका जो आयू पीएशी नेम हो जाएगा आई यू पी एशी यह हो जाएगा अलके नल अलके नल और कॉमन नेम की बात करो तो अलकाल अलडी हैट उसी तरीके से ज़िए आप किटोन लेते हो तो किटोन में आपने ले लिया अलकेन अलकेन में से ए हटा दो और ओ एन इड़ कर दो तो यह हो जाएगा अलकेनोन अलकेनोन तो अलकेनल हो गया अलकेनोन हो गया तो फिरते ध्यान दे दो अलडी हैट का जो आई उ पी एसी नेम होगा अलकेन उसमें से आप ए हटा करके अल जोड़ दो अलकेनल किटोन का जो आई उ पी एसी नेम होगा अलकेन में से ए हटाओ और ओन लगा दो अलकेनोन क्या हो जाएगा अलकेनोन बहुत अच्छा अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि जिनरली यहाँ पे सबसे पहले कुछ दो पॉइंट इंपॉर्टन पॉइंट देख लो आप लो कि जैसे हमने लिखा HCHO तो इसका common name क्या हो जाएगा common name हो जाएगा formaldehyde formaldehyde लेकिन इसका IUPAC नेम क्या हो जाएगा बेटेव मिथेनल एक ही कारबन है यह आजाएगा मिथेनल मिथेनल अच्छा आपने ले लिया CH3CHO तो इसका common name क्या हो जाएगा acetaldehyde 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 और इसका IUPAC नेम हो जाएगा IUPAC नेम हो जाएगा एक कारबन और दो कारबन तो इथेनल इथेनल समझ गे तो common name इस कम से कम इस दोनों का याद रखो formaldehyde acetaldehyde IUPAC हो जाएगा मिथेनल इथेनल ठीक है लिख लिए ओके अब आप इसके बाद चलो इसके बाद मैं बात कर रहा हूँ कि किटोन का जैसे हमने लिया जैसे हमने लिया CET-3 CET-3 CO सबसे छोटा किटोन यही होता है अच्छा इसका common name की आप बात करेंगे इसका common name हो जाएगा acetone क्या हो जाएगा common name acetone अब वैसे हो जाएगा propane-2-one या propanone IUPAC में इसका हम नाम क्या लिखेंगे propanone propanone चलो यह basic था हमने कुछ बता दिया अब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ कुछ important compound के बारे में जिसके हम यहाँ पे चर्चा करने जा रहे हैं हमारे पास compound है यह compound है अब इसका हमें नाम लिखना है अब देखो यह L-D-H-D group है यह main functional group है बेटा यह main functional group है counting should be started counting will be started from that side which give minimum number of position of the functional group main functional group अब आप यहाँ पे देखो इसको यहाँ माल लेते हैं functional group है हमारे पास तो इसका position क्या हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब देखो 3 पे methyl है और 4 पे bromo है लेकिन bromo का B alpha-betically पहले आता है इसलिए 4 bromo 3 methyl और 7 तक गया है है 10, 1, L अच्छा वन position पे यह फंक्शनल ग्रूप लगा हुआ है तो it is not necessary to mention the position आप डिरेक्ट भी लिख सकते हो कि 4 bromo 3 methyl heptanol ओके यह clear हो गया यस और नो यस आगे बात करते हैं हमारे पास यह compound है जरा गौर करके देखना यदि यह नहीं होता यदि यह नहीं होता और यह भी नहीं होता इसका नाम क्या होता cyclopentan अब यह नहीं है तो क्या नाम हो जागा cyclopentanone अब cyclopentanone अब गौर करके देखो यदि हम इसकी counting करते हैं तो counting उस step से शुरू करो जिस step से इसका position कम हो जैसे 1, 2, 3 और इधार ते लेते तो आज़ा था 1, 2, 3, 4 इस side से नहीं लेंगे इधार ते लेंगे 1, 2, 3 3 पे क्या रहा है methyl तो 3 methyl cyclopentanone cyclopentanone चला अब हम जल्दी जल्दी इसकी बात करते हैं देखो यहाँ पे दो-दो functional group है एक aldehyde है और एक double bond है बेटा एक aldehyde है और एक double bond है अब बताओ priority किसका उपर है nominclature में aldehyde का है ना ठीक है aldehyde का जैसे priority उपर है तो aldehyde को आप क्या मान लो यहाँ पे मान लो 1, 2, 3, 4, 5 अब देखो यह pentenal है लेकिन इसके second position पे क्या है double bond लगा हुआ है तो paint two in दो पे double bond है ने बेटा तो double bond को क्या लिखते है in paint two in one al paint two in one al ठीक है अब यहाँ पे आजाए आप जिराए इसको देखो यह ketonic group है तो one, two, three जदी यहाँ पे C3 होता कुछ भी होता तो first position पे यहाँ पे branch क्या लगा हुआ है final तो one final propane one on one final propane one on आप लोग इसे note करो और यह screenshot भी ले लो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है बच्चो अब हमारी पास जो यह compound है इसको जरा आप गौर से देखो यह कैसा दिख रहा है सबसे पहला compound यहाँ पे हमारी पास आ गया है अब यहाँ पे देखो यह aldehyde है और यह ketone है ठीक है तो जाहिर सी बात है aldehyde यहाँ पे main functional group है तो counting उच साइट से सुरू कर दो तो यह हो जाएगा आपका one यहाँ पे क्या हो जाएगा two three four five three augio pentanel three पे यह जो co group है तो co group को क्या बोलेंगे perfect मैं augio तो three augio अब pentan के one पे अल है तो three augio pentanel three augio pentanel ठीक है अब यहाँ पे देखो जैसे माल लो यह benjal dihyde है इसके first position one two three four आप यह बोल सकते हैं कि four nitro benjal dihyde four nitro benjal dihyde और ऐसे भी बोल सकते हो कि four nitro benzin carbal dihyde क्योंकि benjal dihyde को दो तरीकी सों बोला जाता है benjal dihyde भी बोला जाता है और benzin carbal dihyde भी बोला जाता है तो you can तुम यह भी लिख सकते हो four nitro benzin carbal dihyde या direct यह भी लिख सकते हो कि four nitro benzin तो कैसे कांटिंग करेंगे कॉंट दी नमर आप कार्बन एटम फॉर्म दी लॉंगे चेन इंक्लोडिंग फंक्शनल ग्रुप तो वान टू थ्रे फोर फाइब अब आप यहां पर देखो कि सेकेंड ग्रुप पे क्या है मिथाल लगा हुआ है फोर्थ ग्रुप पे क्या लग इस टू फोर डामिथाइल हीबुफिज़ टू पोर डामिथाइल अच्छा सोरी टू फोर डामिथाइल पेंटेन थ्री हूँण यह हुज़ाएगा पेंटेन है थी equilibrium अच्छा अब इस कंपॉर्ट को देखो कि एह अल्डी हाइड गृप यहां पे है एक aldehyde group यहां पे है एक aldehyde group यहां पे है मतलब यहां पे more than one functional group है aldehyde group ही तीन बार present है अब इसको count कर लो आप one one two three तो propane propane one propane two propane three तो propane one two three tricarbodehyde propane one two three tricarbodehyde नोट कर लेंसे आप हेलो स्ट्रेंट्स अब मैं कुछ और important name ncrt से लाया हूँ ठीक है जिसको करने में दिक्कत होती है तो मैंने धूंड करके find करके कि जिसको बच्चों को करने में ज्यादा ही difficulty फिस करना पर रहा है पहले मैंने उसको लिया हो जनरली तो आप लोग करी लोगे जैसे यह compound है जैसे आप देखो कि ऐसे आप दोनों तरफ सी एचो ग्रूप पर हाथ डाल दो इसको ढग दो यह क्या हो गया अच्छा साइक रहेगा तो साइकलो हेग्जेन कारवल डिहाइड अब यहाँ पे सॉर्य यहाँ पे आपका सी एच त्री है अब इस पोजीशन से गवर करके देखो अलफा बीटा गामा तो इसका जो कॉमन नेम हो जाएगा गामा मिथाइल गामा मिथाइल साइकलो हेग्जेन कारवल डिहाइड बतलब यह जो पोजीशन तुम अंदर में मैंने लिख दिया हो इसको बाहर लिख दिता हो गामा मिथाइल साइकलो हेग्जेन कारवल डिहाइड यस अब IUPAC कैसे लिखोगे, very simple, IUPAC लिखने का तरीका, पहले ये हटा दो, और ये देखो मैंने ये भी हटा दिया, अब इसका क्या नाम है, cyclohagen, अब मैंने इस पर से हाथ हटा लिया, अब इसका क्या नाम है बिटा, cyclohagen, carvaldehyde, अब IUPAC लिखना है, alpha, beta, gamma नहीं चलेगा, अब alpha, beta, gamma को erase कर दो, कर दिया, देखो, अब इसको ले लो बिटा, position 1, इसको ले लो position 2, इसको ले लो position 3, तो 3 पे क्या आ रहा है यार, क्या रहा है 3 पे, methyl आ रहा है, तो 3 methyl cyclohagen carvaldehyde, बहुत बहुत प्यारा नम, ठीक है, आप चलो जब इनकी बात कर लेता हूँ, देखो इनका common name कितना प्यारा है, CH2 double bond, CHCHO, common name है इसका acrylin, acrylin का तो खायर बहुत बार यूज होता है, CVST में भी होता है, acrylin, ठीक है, इसका नाम वैसा acrylin याद रखना परेगा, कोई logic नहीं है common name के पीछे, तो acrylin नाम है, बट जब इसका आप IUPAC name करोगे, तो कैसे करोगे, main functional group कौन है, aldehyde है, तो इसको ले लो 1, इसको ले लो 2, इसको ले लो 3, prop, 3 है, तो prop, 2 in, 1L, prop, 2 in, 1L, prop, 2 in, 1L, अच्छा, आप जिराद देखो, यहाँ पे दोनों तरफ CHO group लगा हुआ है, तो नाम क्या दोगे, thylaldehyde, common name हो जाएगा इसका, thylaldehyde, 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 और IUPAC name हो जाएगा इसका, benzene 1, 2, 1, 2, benzene 1, 2, diicarbodehyde, बेंजीन 1, 2, diicarbodehyde, अब जिराएग यहाँ पे देखो, यह ज़दी आइसे नहीं रखते तो क्या होजाएगा था, cyclohigyanone, और common name हो जाएगा है, इस position के जिस्ट बाद वाला position था, alpha methyl cyclohigyanone, cyclohigyanone, और जदी आप IUPAC name लिखोगे तो इस alpha को हटा तो इसको 1 मालो, इसको 2 मालो, 2 methyl cyclohigyanone, चलो ठीक है, अब इसका देखो यह compound है, इसका common नाम है mesetyl oxide, but IUPAC में इसका नाम सोच लो, 1, 2, 3, 4, 5, तो 2 पे क्या है, अधक 2 तो main functional group है, 3 पे double bond है, 4 पे methyl है, तो 4 methyl paint 3 in 2 own, 4 methyl paint 3 in 2 own, तो classification and nomenclature जो है, aldehyde और ketone का हो गया, आपको finish, अब मैं next part में चर्चा करूंगा आपको preparation of aldehyde and ketone, तब तक के लिए, thank you. प्रूंगा